दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपके लिए एक गेम बनाने वाले हैं जिसका नाम है रॉक पेपर एंड सीजर। अगर अभी तक आपने ये गेम बचपन में खेला है तो आज आप उसे रियल लाइफ में बनाने वाले हैं। ठीक है फ्रेंड्स, अगर आपको अपनी जावास्क्रिप्ट स्किल को इम्प्रूव करना है तो आपको इस वीडियो को स्टार्टिंग टू एंड तक देखना होगा, क्योंकि इसमें मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा कि आप H T M L, C S S, JavaScript की मदद से गेम कैसे क्रिएट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आपको इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना होगा, और अगर अभी तक आपने मेरा coder hindi चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप उसे जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर आपको ऐसी ही बहुत सारी लेटेस्ट वीडियो देखनी है तो आप मेरे चैनल पर आके देख सकते हैं। यहाँ मैंने आपके लिए बहुत सारी प्लेलिस्ट क्रिएट कर रखी है, जावास्क्रिप्ट प्रोजेक्ट की एक सीरीज़ क्रिएट कर रखी है। तो फ्रेंड्स वक्त तो ज़ाया ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो ये एक जावास्क्रिप्ट प्रोजेक्ट है फ्रेंड्स, इसलिए मैंने इसका एक यूआई पहले ही क्रिएट कर दिया है। आप देख सकते हैं पोर्ट 5500 पर ये रन कर रहा है और आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके एकदम सिंपल सा यूआई है। अगर आप एक एज अ बिगिनर हैं H T M L C S S तो, तो आप एक सिंपल सा यूआई इस तरीके का क्रिएट कर सकते हैं। ठीक है, तो अब मैं बताता हूँ इसमें मैंने क्या किया। मैंने इसमें टाइटल चेंज करा है, इसमें C S S JavaScript add कर दिया है, फेव आइकन कर दिया, बॉडी के अंदर एक हेडिंग टैग दे दिया है जिसमें एक हेडिंग है। Then इसके अंदर एक कंटेनर है, कंटेनर के अंदर क्या है, ये एक मैंने टेबल क्रिएट करके टेबल के अंदर दो एट्रीब्यूट है, एक बॉर्डर है, एक सेल स्पे, स्पेसिंग का है। ठीक है, फिर एक बटन बना रखा है, बटन्स के अंदर मैंने तीन बटन दे रखे हैं, रॉक पेपर एंड सीजर, और मैंने सेपरेट आईडी दे रखी है हर किसी की। ठीक है, रॉक पेपर एंड सीजर। तो इन आईडी से ही हमारा लेना देना है जावास्क्रिप्ट में, तो आपको फोकस करना है कि आप हर एक एलिमेंट में अपनी आईडी दे दीजिए। ठीक है, टेबल में आप देख सकते हैं सब है, और यहाँ पे टेबल रो है, टेबल रो के अंदर टेबल डेटा आप देख सकते हैं, यहाँ पे इतने सारे डेटा, उस डेटा के अंदर आप देख सकते हैं यहाँ पे ये दे रखा है रॉक यू यू, फिर यहाँ पे उसका यू का सारा का सारा ये है। फिर यहाँ पे कंप्यूटर है, कंप्यूटर का आप टीडी में देख सकते हैं, यहाँ पे आईडी दे दो, फिर उसकी क्लास भी दे दो, सी एस एस अगर इंक्लूड करनी है तो। ठीक है, तो इस तरीके से यहाँ पे पूरा हमने यू आई इस तरीके का क्रिएट कर रखा है। अगर आपको इसका कोड चाहिए तो आपको गिटहब पे मिल जाएगा, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा वेबसाइट का, वहाँ से सीधा डाउनलोड कर सकते हैं। तो अब आप देख सकते हैं इसकी सी एस एस कुछ इस तरीके की है। मैं एक बार आपको पूरी स्क्रॉल करके दिखाता हूँ, बस इतनी सी सी एस एस आप चाहे तो यहीं से देख के लिख सकते हैं, नहीं तो आपको कोड मिल ही जाएगा, आप इसे डाउनलोड मार के यूज़ कर सकते हैं। कुछ नहीं है सी एस एस में, बहुत ईजी सी एस एस है। अगर आप इसे ना देखेंगे खुद बनाएंगे तो आप सिंपल सा बना सकते हैं। ठीक है, और यहाँ पे एक इमेज है, ठीक है, जो कि मैंने एक फेव आइकन के लिए यूज़ कर रखी है। तो हमारा भी इतना काम होने के बाद अब हम देख सकते हैं यहाँ पे जावास्क्रिप्ट जो हमारी है वो पूरी की पूरी खाली है। ठीक है, अब यहाँ पर मैं इसे साइड में ओपन कर देता हूँ कुछ इस तरीके का। ओके, अब हमें क्या करना है, यहाँ पर टारगेट करना है अपने हर एक एलिमेंट को। तो सबसे पहले क्या करना है, कॉन्स्ट, कौन से एक वेरिएबल है, अब वेरिएबल का नाम देंगे जो भी आप देना चाहते हैं। तो यहाँ पे मैं लिखूँगा मैं यूज़र चॉइस, जो कि मेरा आईडी का नाम है, और यहाँ पे लिख दूंगा डिस्प्ले, ठीक है, क्योंकि हमें थोड़ा अलग देना होता है। फिर डॉक्यूमेंट डॉट यहाँ पे गेट एलिमेंट बाय आईडी, क्योंकि हमने आईडी दिया, आईडी से हम इसे टारगेट करने वाले हैं। और यहाँ पे आईडी का नाम क्या है, ये सीधा सीधा ये लिखा जो हमने लिख रखा है यहाँ पे, ठीक है, इसे कॉपी करके यहाँ पेस्ट कर दिया। देन अब क्या करना है, यहाँ पे कॉन्स्ट, यहाँ पे इसे दो तीन बार पेस्ट कर दिया, क्योंकि अब हमारा जो कंप्यूटर चॉइस है वो भी तो हमें लिखनी है। तो यहाँ पे सीधा कंप्यूटर चॉइस डिस्प्ले, यूज़र की तो हमने कर दिया कंप्यूटर चॉइस डिस्प्ले, और वहाँ पे I get element by ID की जगह पे हम यहाँ पे लिख देंगे कंप्यूटर चॉइस, ठीक है। और थर्ड क्या है, रिजल्ट। तो रिजल्ट को मैं यहाँ से कॉपी करता हूँ इसके आईडी को, देन यहाँ पे रिजल्ट डिस्प्ले लिख देंगे, रिजल्ट डिस्प्ले, ठीक है। ये हमने फ्रेंड्स एक कॉन्स्ट वेरिएबल यूज़ किया है, देन हमने वेरिएबल का नाम दिया है और हमने उसकी आईडी को टारगेट करके dot document dot get element by ID, ठीक है। अब हमने दो तीन यहाँ पे वेरिएबल बनाएंगे एकदम खाली, let user choice, let computer choice और लेट रिजल्ट, जो कि हमारी आईडी है वो हमने यहाँ पे खाली वेरिएबल्स बना दिए जो कि अनडिफाइन है अभी, ओके। अब हमें क्या करना है फ्रेंड्स, यहाँ पे हमें एक इवेंट का हम यहाँ पे अब यूज़ करने वाले हैं जिसका नाम है ऐड इवेंट लिसनर। तो हम वो कैसे यूज़ करेंगे, सबसे पहले हम यहाँ पे एक नाम देंगे कि हमारे पे कितने चॉइसेस हैं। तो मैं यहाँ पे लिखूंगा प्रोबेबिलिटी चॉइसेस की क्या क्या चॉइसेस हो सकती हैं। तो यहाँ पे लिखता हूँ प्रोबेबिलिटी चॉइसेस। आप यहाँ पे कुछ भी नाम दे सकते हैं, ज़रूरी नहीं कि यहाँ पे प्रोबेबिलिटी चॉइसेस लिखें, ठीक है। तो यहाँ पे मैं लिख दिया डॉट फॉर ईच, तो हम क्योंकि हम फॉर ईच का यूज़ करेंगे, फॉर ईच के अंदर हम पैरेंथेसिस लगा करके मैंने लिख दिया चॉइसेस जो हमने यहाँ पे लिखी थी प्रोबेबिलिटी चॉइसेस, यहाँ पे फैट एरो। अब यहाँ पे मैंने probability choices dot add event listener, क्योंकि हम यहाँ पे एक इवेंट क्रिएट कर रहे हैं, वो क्या होना चाहिए, अब मैं इसे थोड़ा चौड़ा कर देता हूँ क्योंकि यहाँ पे कट जाएगा, ठीक है। तो क्या होना चाहिए यहाँ पे, यहाँ पे पैरेंथेसिस लगा करके इसमें क्लिक करने पर, तो यहाँ पे स्ट्रिंग के तौर पे हम यहाँ पे क्लिक लिख दिया। क्लिक करने पर क्या होना चाहिए, एक फैट एरो फंक्शन यानी एक इवेंट चलना चाहिए। तो यहाँ पे फैट एरो फंक्शन लगा करके जो पैरेंथेसिस है उसके अंदर एक ई यानी इवेंट करेंगे हम, ठीक है। और अभी हम यहाँ क्या करेंगे यूज़र चॉइस, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे अभी कि जो इवेंट है ये कैसा होना चाहिए, यूज़र चॉइस, जो हम यूज़र चॉइस करेंगे वही तो चेंज होएगा। तो यहाँ पे इक्वल ई डॉट टारगेट, हम उसके टारगेट कर रहे हैं किसको, आईडी को, ठीक है। आपको सिंपली ऐसे करके लिख देना है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको यूज़र चॉइस, आपको क्या चेंज करवाना है, यूज़र चॉइस डिस्प्ले तो चेंज करवानी है, जिसमें आपने आईडी दे रखी है यूज़र चॉइस, तो आपको user choice display dot inner H T M L equal आप यहाँ पे लिख दीजिए यूज़र चॉइस, जो हमारी आईडी है उसके अंदर जो यूज़र चॉइस डिस्प्ले है वो चेंज हो जाना चाहिए, क्लियर। अब क्या करना है, आपको एक फंक्शन क्रिएट करना है अलग से, इससे बाहर निकल के आपको एक फंक्शन क्रिएट करना है जिसमें आप अपने बटन्स को टारगेट करेंगे, हर एक एलिमेंट को टारगेट करेंगे जो आपका यहाँ पे यू कंप्यूटर और रिजल्ट है, ठीक है। यहाँ पे एक फंक्शन क्रिएट करा, फंक्शन क्रिएट करने में आप इसका कुछ भी नाम दे सकते हैं फंक्शन का, जैसे कि मैं यहाँ पे कुछ भी रैंडमली नाम दे देता हूँ, रैंडम चॉइस। तो मैं यहाँ पे इसका नाम देती है रैंडम चॉइसेस।
देन अब यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, यहाँ पर हमने एक वेरिएबल क्रिएट किया कॉन्स्ट। अब उसका नाम हम कुछ भी दे सकते हैं, जैसे कि मैं दे रहा हूँ रैंडम नंबर्स। देन अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे दो मैथ JavaScript प्रॉपर्टी का यूज़ करेंगे जो है कि मैथ डॉट फ्लोर। फ्लोर क्या करता है, एक लार्जेस्ट और लोएस्ट नंबर ले आता है जहाँ तक हम इसे साइन करेंगे। तो ये वन से लेकर के जहाँ तक हम लार्जेस्ट नंबर जाएंगे, जैसे मैं यहाँ पे थ्री दूंगा अभी, ठीक है। उसके अंदर हम पैरेंथेसिस के अंदर लिखेंगे मैथ डॉट रैंडम, मतलब कि रैंडम कुछ भी नंबर आ जाना चाहिए। तो मैं क्या करूँगा, बाहर इंटू थ्री, अब यहाँ पर कर दूंगा प्लस वन, ताकि वो प्लस वन, वन से लेके थ्री तक कोई सा भी एक रैंडमली नंबर आ जाए। क्लियर। उसके अलावा यहाँ पे कुछ और नहीं आना चाहिए। अब यहाँ पे हम कंडीशन लगाएंगे इफ़, ठीक है। तो यहाँ पे मैं यहाँ पे ले लिया मैंने इसका सिंटैक्स। अब यहाँ पे क्या लिखूंगा मैं, यहाँ पे लिखूंगा रैंडम नंबर अगर ट्रिपल इक्वल होता है वन के, ठीक है, अगर वो वन आता है तो क्या आउटपुट में आना चाहिए, तो यहाँ पर आना चाहिए, तो यहाँ पे ले सीधे मैंने लिख दिया कंप्यूटर चॉइस आएगी इसकी यहाँ पे रॉक, वो रॉक चॉइस कर लेगा कंप्यूटर अगर वन आता है, ठीक है। और अब बाकी को भी ऐसे लिखना है। उससे पहले जो ये हमारा फंक्शन का जो हमने नाम दे रखा है इसे मैं ऐसे कॉपी कर लेता हूँ। कॉपी करने के बाद जो हमने यहाँ पे प्रिवेंट चॉइसेस लिख रखी थी, मतलब कि हमने लिखा था प्रोबेबिलिटी चॉइसेस, तो वहाँ पे मैं इसे पेस्ट कर देता हूँ। खाली मैं इसे यहाँ पे कॉल कर दिया इस फंक्शन को, इसके अलावा हमने यहाँ पे कुछ नहीं करा इस फंक्शन का, ठीक है। अब यहाँ के जो बाकी के हैं उन्हें भी मैं कॉपी करके पेस्ट कर देता हूँ। जैसे मैं इफ़, अगर एक बार तो वन आएगा तो ये होगा, अगर यहाँ पे इफ़ टू आएगा तो ये होगा, थ्री आएगा तो ये होगा। तो हमें सिंपल से क्या करना है, खाली यहाँ पे टू कर देना इसे और यहाँ पे इसे थ्री कर देना। अगर यहाँ पर आएगा टू तो टू में हम क्या चेंज करेंगे, टू में हम कर देंगे सीजर। तो अगर टू आएगा तो यहाँ पे सीजर आना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे सीजर की स्पेलिंग लिख दी। और यहाँ पे अगर थ्री आना चाहिए, रैंडम अगर थ्री के इक्वल है तो क्या आना चाहिए, पेपर आना चाहिए। तो मैंने यहाँ पे सिंपल सा यहाँ पे पेपर लिख दिया। इतना कर लेने के बाद आपने इस फंक्शन को कॉल भी कर लिया है और इतना आपने ये फंक्शन क्रिएट कर लिया है, ठीक है। इतना आपका काम हो चुका है। अब आप इंस्पेक्ट में जाकर देख सकते हैं, कंसोल में चले जाते हैं तो आपका कोई एरर नहीं आ रहा। अगर आप रॉक पर क्लिक करते हैं तो आप देख सकते हैं हमारे यूज़र चॉइस में चेंज हो रहा है, ठीक है। यूज़र चॉइस डिस्प्ले में जो हमने आईडी दी थी यूज़र चॉइस, खाली उसी में भी चेंज हो रहा है। कंप्यूटर चॉइस अभी वर्क नहीं कर रहा। कंप्यूटर चॉइस वर्क क्यों नहीं कर रहा तो अभी हम इसे देखेंगे, ठीक है। तो चलते हैं दोबारा अपने कोड की तरफ। अब हमें क्या करना है, यहाँ पर ये तो हमने क्रिएट कर दिया और हमने इस फंक्शन को कॉल भी कर लिया फ्रेंड्स, ठीक है। अब हमें क्या करना है, सिंपल सा, अब हमारा जो इफ़ स्टेटमेंट जहाँ पे ख़त्म है उसके कर्ली ब्रेसेस के सीधा नीचे आना है। नीचे आने के बाद हमें क्या करना है, जो हमने अपने प्रोबेबिलिटी चॉइसेस में एक लाइन लिखी थी वो हमें यहाँ पर भी लिखनी है, लेकिन इस बार यूज़र चॉइस डिस्प्ले ना होकर के यहाँ पे होगा कंप्यूटर चॉइस डिस्प्ले, ठीक है। तो हम आ जाते हैं यहाँ पे नीचे आ जाते हैं, एंटर हिट कर देता हूँ। आपको क्या लेना है, computer choice display dot inner H T M L, ताकि हम उसके इनर एच टी एम एल जो खाली जगह है वहाँ पे कुछ फिल कर सकें। तो क्या फिल करेंगे हम, inner H T M L equal, अब यहाँ पे लिख दीजिए कंप्यूटर चॉइस। इतना कर लेने के बाद आप अपना आउटपुट देखेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर अगर आप रॉक चूज़ कर रहे हैं तो रॉक आएगा, दोनों सीजर सीजर मतलब चेंज होकर के आ रहे हैं, देख सकते हैं अलग अलग आ रहे हैं ना प्रोबेबिलिटी। तो यहाँ पे एक रैंडम नंबर क्रिएट हो रहा है जिसकी मदद से यहाँ पे थ्री टू वन के हिसाब से Rock Paper Scissor यहाँ पे जनरेट हो रहे हैं। क्लियर। अब आपने अपने यूज़र का भी काम कर दिया है, अब आपने अपने कंप्यूटर का भी काम कर दिया है। अब आपको करना है रिज़ल्ट का काम। वो रिज़ल्ट का काम क्या होगा, you won you loss कैसे आएगा, मैं आपको यहाँ पे एक्सप्लेन करने वाला हूँ। उसके लिए हमें यहाँ पे एक नया फंक्शन क्रिएट करना होगा। तो यहाँ पर सबसे पहले हम एक फंक्शन क्रिएट करते हैं। फंक्शन का नाम हम कुछ भी दे सकते हैं, तो मैं यहाँ पे लिखूँगा गेट रिजल्ट नाम से एक फंक्शन क्रिएट करूँगा। बाद में हम उसे ऊपर कॉल भी कर लेंगे, जैसे कि हमने ऊपर वाले किया था रैंडम नंबर्स का, रैंडम चॉइसेस का जो हमने एक फंक्शन क्रिएट किया था उसे कॉल भी किया था, उसी तरीके से इसे भी कॉल कर लेंगे गेट रिजल्ट्स को, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे फंक्शन का सिंटैक्स लग चुका है। यहाँ पे अब इफ़ सबसे पहले क्या आता है, अगर एक कोई ड्रॉ हो जाए मैच तो उसके लिए लगता है if computer choice triple equal, आपको ध्यान रखना है यहाँ पे ट्रिपल इक्वल लगाना है और यूज़र चॉइस कर देना है, ठीक है। तो आपको यहाँ पे रिजल्ट में क्या आना चाहिए, आपको रिजल्ट में आपको एक स्टेटमेंट मिलनी चाहिए जिसका नाम है ड्रॉ, क्लियर। तो कहेंगे रिजल्ट इक्वल, यहाँ पे लिख दूंगा मैं draw, D R A W. अब आपको रिजल्ट पता, हमने आईडी दे रखी है वहाँ पे रिजल्ट, याद है आपको, हमने खाली वेरिएबल का नाम भी लेट रिजल्ट करके दे रखा है, तो वहाँ पे सारा का सारा स्टोर हो जाएगा, क्लियर। ओके, तो इतना कर लेने के बाद हमने रिजल्ट में हमारे क्या आ जाएगा ड्रॉ, अगर ये दोनों सेव हो जाएंगे, जो हमारा अनडिफाइन था वहाँ पे क्या आ जाएगा रिजल्ट, रिजल्ट में क्या आ जाएगा ड्रॉ, अगर मैच ड्रॉ होता है तो, ठीक है। अगर कंप्यूटर चॉइस और यूज़र चॉइस एक दूसरे से मैच खा जाती हैं। अब यहाँ पे क्या करना है देख सकते हैं आप, यहाँ पे computer choice triple equal rock, अब यहाँ पे कंप्यूटर चॉइस ट्रिपल इक्वल अगर यहाँ पे आ जाएगा पेपर है, ठीक है, ये दोनों है कंडीशन। और हमें यहाँ पे कंप्यूटर चॉइस तो हमने दे दी, अब हमें यूज़र चॉइस भी देनी है, तो हम यहाँ पे लगाएंगे एम परसेंट, जिसे हम कहते हैं एंड ऑपरेटर, ठीक है। यहाँ पे लगेंगे यूज़र चॉइस। अब यूज़र चॉइस ट्रिपल इक्वल, देखो कंप्यूटर चॉइस की अगर रॉक है और यूज़र चॉइस का यहाँ पे है क्या है, कुछ भी दे दीजिए, जैसे अगर आपका रॉक है तो यहाँ पे आप दे सकते हैं पेपर, अब यहाँ पे रॉक है तो आप यहाँ पे दे सकते हैं सीज़र, ठीक है। तो यहाँ पे आप कुछ भी दे सकते हैं कि आपका मैच ड्रॉ हो जाए, क्या हो जाए, क्लियर। देखो अगर रॉक आता है और पेपर आता है तो कौन जीतता है, पेपर जीतता है, तो आप you win, result में आप दे देंगे you win, ठीक है। अगर आपका रॉक है और सीजर आते हैं तो आप क्या करेंगे, आप हार जाओगे, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे लिख दीजिए you lost, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं you lost. अभी आपको इसे कॉपी करना है, then आपको इसे नीचे आकर के पेस्ट कर देना है, then और नीचे आकर के पेस्ट कर देना है। पहले आपने अभी लिखा है रॉक के बारे में, अब आप लिखेंगे पेपर के बारे में, अब लिखेंगे सीजर के बारे में, ठीक है। तो खाली यहाँ इन दोनों पे आपको यहाँ पे रॉक की जगह यहाँ पे कर देना है पेपर, और यहाँ पे आउटपुट में आपको क्या कर देना है, यहाँ पे सीधे यहाँ पे रॉक लिख देना है। पेपर है तो रॉक, अब पेपर है तो यहाँ पे सीजर तो है ही, ठीक है। आपको यहाँ पे सीजर का सीजर रहने देना। अब आपको इसके रिजल्ट में चेंजेस कर देने हैं थोड़े थोड़े। अगर यहाँ पे वॉन है तो वॉन आएगा, यहाँ पे लॉस है तो लॉस आएगा, ठीक है। तो आपको इस तरीके का यहाँ पे कर देना है। पेपर है और रॉक है तो क्या जीतेगा, आप तो हार जाओगे, तो यहाँ पे सिंपल सा आप you lost लिख दोगे। अब पेपर है सीजर है तो आप यहाँ पे भी जीत जाओगे तो you win नीचे है, ठीक है, सब कुछ सही है यहाँ पे तक। तो अब चलते हैं अपने थर्ड पे, जो हमने थर्ड वाला भी पेस्ट कर रखा है। इसे मैं कर देता हूँ लॉस्ट, एल ओ एस टी। यहाँ पे you win ये ठीक है, you win, okay. तो अब चलते हैं अपने थर्ड वाले में, यहाँ पे कर देते हैं सीजर। दोनों को रॉक को चेंज करके मैं यहाँ पे लिख दूंगा सीजर। अगर यहाँ पे सीजर है तो, और कंप्यूटर चॉइस की अगर यहाँ पे है रॉक और यहाँ पे है पेपर, तो आपका you one you loss जो भी है आप यहाँ पे उसे डिफाइन कर सकते हैं। तो अगर सीजर है और रॉक है तो क्या आएगा, कंप्यूटर के पास सीजर है, हमारे पास रॉक है, तो हम तो जीत जाएंगे, you win. और अगर यहाँ पे कंप्यूटर के पास सीजर है और हमारे पास पेपर है तो हम हार जाएंगे, तो हमारा आ जाएगा you lost. तो यहाँ पे you lost पहले से ही है, ठीक है। ओ सॉरी, यहाँ पे विन क्यों कर रहा हूँ मैं, यहाँ पर आएगा you lost और ऊपर वाले में आएगा you win, ठीक है ना, you win you lost, ठीक है। तो इतना कर लेने के बाद हमारा यहाँ पे लॉजिक फ्रेंड्स क्रिएट हो चुका है। इस तरीके का आपको एक लॉजिक लगाना है। आपको सबसे पहले एक ड्रॉ का लगाना है, फिर आपको Rock Paper Scissor, आपको computer choice rock paper scissor में आपको यूज़र चॉइस से मैच करवाना है कि क्या आएगा तो क्या आएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे सिंपल से लिख देना है जो आपने ये था, आ, क्या देख रहा था हमने, result display equal inner H T M L equal और आपका जो रिजल्ट था, ठीक है। तो आपको अब क्या करना है, सिंपल सा ये दो फंक्शन आपने क्रिएट कर दिए, अब यहाँ पे इसे कॉल कर दीजिए, जैसे कि हमने रैंडम चॉइसेस को यहाँ पे कॉल किया। तो आपको गेट रिजल्ट इसे आपने कॉल कर लिया, then आप इस पूरे कोड को सेव कीजिए। अब आप अपने आउटपुट में आके इसे देख सकते हैं। तो सिंपल सा मैं आपको आउटपुट की तरफ ले चलता हूँ। आउटपुट में ले चलने के बाद इसे रिफ्रेश करते हैं और यहाँ पे you rock अगर मैं चूज़ करता हूँ यहाँ पर, तो आप देखते हैं Rock Paper, तो मैं क्या हो गया, मैं हार गया, you lost, ठीक है, क्योंकि मेरा रॉक था उसका पेपर तो उन्होंने पकड़ लिया। Then मेरा आया पेपर, then आया सीजर, तो मैं you lost, अभी भी मैं हार गया, ठीक है। अब मैं यहाँ पे चूज़ करता हूँ जैसे कि कुछ भी अलग सा, यहाँ पे सीजर चूज़ करा तो सीजर सीजर आप देख सकते हैं यहाँ पे ड्रॉ भी हो गया मैच। अब मैं रॉक चूज़ करा तो फिर से ड्रॉ हो गया, और फिर रॉक सीजर you win, अब मैं जीत गया फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके का हमें यहाँ पे आउटपुट मिलने वाला है। अगर आपको कहीं पे भी कोई परेशानी आती है तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अब मैं आपको एक बार कोड एक्सप्लेन करके बता देता हूँ कि हमने इसमें क्या क्या करा। सबसे पहले एक HTML है और हमारे पास एक CSS है, ठीक है। अब मैं चलता हूँ इसके सीधे जावास्क्रिप्ट की तरफ, जिसमें आपको बता देता हूँ कि हमने क्या क्या किया था। तो सबसे पहले हमने CSS भी देख लिया, आपने कुछ इस तरीके की हमारी CSS है। Then अब हम चलते हैं अपने जावास्क्रिप्ट की तरफ। तो सबसे पहले हमने क्या किया था, हमने एक वेरिएबल क्रिएट किए थे जिसमें हमने चारों चीज़ों को टारगेट किया था, कंप्यूटर, यूज़र, रिजल्ट और बटन्स, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके के हमने चारों चीज़ों को चूज़ किया था। Then हमने यहाँ पे चॉइस की थी लेट चॉइस, हमने कुछ इस तरीके की खाली वेरिएबल बनाए थे, चॉइस, कंप्यूटर चॉइस और रिजल्ट। Then हमने प्रोबेबिलिटी चॉइस, हमने फॉर ईच का यूज़ करके उसमें एक इवेंट ऐड किया। इवेंट ऐड करने के बाद हमने टारगेट किया अपने किसको, हमारे जो बटन्स थे वो हमारे डिस्प्ले हो जाएँ यू पर, मतलब हमारे यूज़र पर, ठीक है। Then हमने यहाँ पे दो फंक्शन क्रिएट करे, दो फंक्शनों को हमने सिंपल यहाँ कॉल किया। वो दो फंक्शन का है, वो दो फंक्शन नीचे हैं। हमने फंक्शन क्रिएट किया, उसके अंदर हमने तीन लगाई प्रोबेबिलिटी कि हमारे सबसे पहले एक होना चाहिए कि मैथ डॉट फ्लोर, उसके अंदर पैरेंथेसिस के अंदर मैथ डॉट रैंडम तीन तक जाना चाहिए, वो एक से लेके तीन तक, तो हमने इसके अंदर ये लॉजिक लगाया। देन हमने करा अगर वन आए तो रॉक आना चाहिए, टू आए तो सीजर, थ्री आना चाहिए तो पेपर। ये करके हमने यहाँ पे कंडीशन का यूज़ किया, ठीक है। ये करने के बाद हमने यहाँ पे डिस्प्ले करवा दी है, यहाँ पे computer choice equal to dot inner H T M L equal computer choice, ठीक है। इससे हमारा वहाँ पे शो होने लग गया आउटपुट। देन हमने एक फंक्शन क्रिएट किया गेट रिजल्ट, ताकि हमारे गेट रिजल्ट में भी कुछ हमें आउटपुट मिले। सबसे पहले हमने ड्रॉ होने का लॉजिक लगाया। ड्रॉ होने का लॉजिक लगा के हमने लगाया कि अगर कंप्यूटर ये रॉक में ये दो चॉइस करे तो इसका ये आउटपुट आना चाहिए। देन हमारा यहाँ पे पेपर चूज़ करे तो ये आउटपुट आना चाहिए, सीजर चूज़ करे तो ये आना चाहिए। उसके बाद हमने get result display dot inner H T M L करके रिजल्ट में हमने उसे धर दिया और उसने वहाँ पे आईडी पे हमें शो करवा दिया। क्लियर, इतना हमने अब तक लॉजिक लगाया है, उसके अलावा अभी तक हमने कुछ नहीं किया। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो आप मेरा चैनल लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं आपसे YouTube की नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।